हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ गुजिया बनाने की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। आज हम हलवाई जैसी खस्ता गुजिया एकदम घर पर बनाकर तैयार करेंगे। इसे बनाने के लिए मैंने एक कटोरी ये मैदा ले लिया है। मैदे को हम एक बड़ी सी थाली में डाल लेंगे। इसके बीच में इस तरह से एक होल कर लेंगे। उसी के हिसाब से हम मैदे का एक चौथाई इसमें मोइन डालेंगे। मोइन के लिए मैंने घी का इस्तेमाल किया है, आप इसकी जगह तेल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और इसे मैदे में अच्छी तरह से मिला लेंगे। हमारा मोयन अच्छे से लगा है या नहीं, इसके लिए हम मैदे को इस तरह से मुट्ठी में बांध लेंगे। ये देखिए, अगर ये आसानी से बंध जाता है तो इसका मतलब हमने जो मोयन डाला है वो परफेक्ट है। अब हम इसमें ये जो पानी है वो गर्म है तो थोड़ा थोड़ा करके हल्का गुनगुना गर्म पानी इसमें डालेंगे और इसका एक सख्त आटा गूंथ कर तैयार करेंगे। हमें पूरी के आटे से थोड़ा सख्त आटा गूंथना है। थोड़ा थोड़ा पानी करके इसमें डालते जाएंगे और इसका एक सख्त आटा गूंथ कर तैयार कर लेंगे। इसे अच्छी तरह से मसल मसल कर गूंथ लेंगे। ये हमने आटा गूंथ कर तैयार कर लिया है। इसे एक गीले कपड़े से ढक देंगे ताकि आटा ड्राई ना हो। पंद्रह से बीस मिनट तक रेस्ट पर रख देंगे और तब तक हम गुजिया के लिए मसाला बनाकर तैयार कर लेते हैं। गुजिया के लिए मसाला बनाने के लिए मैंने ये 200 ग्राम मावा लिया है। मैंने इसे अच्छे से हाथों से मसल लिया है। हम कढ़ाई में मावा डाल देंगे और इसे अच्छे से भून लेंगे। गैस को मीडियम फ्लेम पर रखेंगे और इसी तरह चलाते हुए लगातार मावा को दो से तीन मिनट तक भून लेंगे। मावा हमारा अच्छे से भुन चुका है। अब मैं इसमें डालूंगी एक कटोरी पिसी हुई चीनी। आप इसकी जगह चीनी का बूरा भी इस्तेमाल कर सकते हैं और इसे भी अच्छी तरह से पका लेंगे। आप चाहें तो चीनी को मावा में नीचे उतार कर भी मिला सकते हैं, लेकिन उससे चीनी खाते समय चरचर होगी और इस तरह से चीनी मावा के साथ पक जाएगी तो खाते समय इसका स्वाद भी बढ़ जाएगा और इस गुजिया की हमारी सेल्फ लाइफ भी बढ़ जाएगी। अब हम इसमें डालेंगे एक कटोरी नारियल का बूरा। इस तरह से बनी हुई गुजिया हमारी ख़राब नहीं होती हैं। आप इन्हें एक स्टोर कर कर रखेंगे ना, तब भी हमारी गुजिया ख़राब नहीं होंगी। इन्हें अच्छे से भून लेंगे।
ये हमने इन्हें अच्छे से भून लिया है। अब हम इसमें कुछ ड्राई फ्रूट डाल देते हैं। मैंने ये थोड़े से काजू और बादाम को दरदरा कूट कर ले लिया है, इसे इसमें मिला लेंगे। इसी के साथ हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी किशमिश। ड्राई फ्रूट आप अपनी पसंद के अनुसार डाल सकते हैं, जो आपको पसंद हो। इन्हें अच्छे से पका लेंगे। इन्हें हम दो से तीन मिनट तक और अच्छी तरह से पका लेंगे।
गुजिया का मसाला हमारा ये अच्छे से भुनकर तैयार हो चुका है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। ये मसाला मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है। इसे इस तरह से फैला देते हैं और ठंडा होने के लिए रख देते हैं। इसके बाद हम गुजिया बनाएंगे। आटे को हमारे रेस्ट पर रखे हुए बीस मिनट हो चुके हैं और आटा हमारा अच्छे से सेट भी हो चुका है। और ये जो हमने मावा रखा था गुजिया बनाने के लिए, ये भी ठंडा हो चुका है, तो हम गुजिया बना लेते हैं। आटे को हम इस तरह से दो भागों में तोड़ लेंगे। और इससे इस तरह से बिल्कुल छोटी छोटी के लिए हमें बिल्कुल छोटी छोटी लोई बनानी है। इसे हम हाथों से मसल लेंगे, इसमें कोई क्रैक नहीं रहना चाहिए। इसे अच्छी तरह से मसल मसल कर हम इसकी गोली बनाकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से। इसी तरह से हम अपनी सारी गोलियां बनाकर तैयार कर लेंगे। इन्हें एक गीले कपड़े से ढककर रख देंगे ताकि ये सूखे ना। अब हम एक चकला बेलन ले लेते हैं। मैंने एक लोई ले ली है, इसे इस तरह से बेल लेंगे। इसे हमें बिल्कुल पतला बेलना है। इसे घुमा घुमा के चारों तरफ से बिल्कुल एक जैसा पतला बेल कर तैयार कर लेंगे। गुजिया का लोई जितनी पतली हम बेलेंगे उतनी ज़्यादा दिन तक हमारी गुजिया खस्ता कुरकुरी बनी रहेंगी। ये हमने लोई बेल ली है। अब बात आती है सांचे की। गुजिया बनाने के लिए जो सांचा लें वो इस तरह से आपस में मिला हुआ लें। अगर सांचा इस तरह से ये बीच से दूर दूर होंगे तो आपकी गुजिया बीच में खाली रह जाएगी। तो जब भी सांचा लें इस तरह से मिला हुआ लें। इसे सांचे को इस तरह से सूखे आटे में लपेट लें, जिससे जब हम गुजिया बनाएं तो वो एकदम से छूट जाएगी, सांचे में चिपकेगी नहीं।
इसे इस तरह से सांचे के ऊपर रख देंगे। हमने जो गुजिया का मसाला बनाया है, इसे सांचे के एक साइड में रख देंगे। इस तरह से एक साइड में हम ये मसाला रख देंगे। और इसके किनारों पर इस तरह से पानी से उंगली लगा लेंगे, पानी की उंगली गीले, जिससे हमारी गुजिया अच्छे से चिपक जाएगी। और जब इसे फ्राई करेंगे तो ये खुलेगी नहीं। इसे इस तरह से दबा लेंगे और जो इसके बाहर ये एक्स्ट्रा है आटा, इसे निकाल लेंगे। ये हमारी गुजिया देखिए आसानी से निकल गई है और चिपकी भी नहीं है। गुजिया को बनाकर एक प्लेट में रखते जाएंगे और इन्हें एक गीले कपड़े से ढक लेंगे, जिससे हमारी गुजिया सूखेंगी नहीं। एक गुजिया और बना लेते हैं। इसी तरह से हम अपनी बाकी सारी गुजिया भी बनाकर तैयार कर लेंगे।
ये मैंने सारी गुजिया बनाकर तैयार कर ली हैं, ये देखिए। अब हम इन्हें फ्राई कर लेते हैं। गुजिया फ्राई करने के लिए मैंने तेल लिया है। तेल हम तेज़ गरम कर लेंगे और उसके बाद गैस की फ्लेम को मीडियम पर कर लेंगे। इस तरह से हम इसमें तीन से चार गुजिया डाल देंगे। जब हमारी गुजिया नीचे से अच्छी तरह से सिक जाएंगी तो हम इन्हें हल्के हाथों से पलट लेंगे। ये देखिए, बिल्कुल हल्के, और इन्हें दोनों तरफ से अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेंगे। ये गुजिया हमारी सिक कर तैयार हो चुकी हैं, इन्हें निकाल लेते हैं। इसी तरह से हम अपनी सारी गुजिया सेक कर तैयार कर लेंगे।
ये गुजिया हमारी बनकर तैयार हो चुकी हैं। मैं आपको दिखा देती हूँ। एकदम क्रिस्पी कुरकुरी ये गुजिया बनकर तैयार हुई हैं। ये देखिए, आपकी ये गुजिया महीने भर तक भी ख़राब नहीं होंगी। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छी लगी हो तो एक लाइक का बटन दबा दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।